नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stiching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये देखिए ब्लाउज की back neck design आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं और मेजरमेंट कुछ इस तरीके का रहेगा जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है दिख रहा है। और मैं आपको ब्लाउज पर भी बता देती हूँ। ये देखिए पंद्रह इंच मैंने यहाँ पर टोटल लंबाई ली है, चौदह इंच मुझे तैयार रखनी है और नाइन एंड हाफ इंच मैंने यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग लिया है, फाइव पॉइंट फाइव इंच यहाँ पर मैंने शोल्डर लिए हैं और सिक्स इंच यहाँ पर मैंने आर्म होल लिया है। थर्टी थ्री इंच हमारी यहाँ पर कमर रहेगी, एक इंच बैक साइड में डाट का लिया है। इस तरीके से टोटल मेजरमेंट है। नेक की चौड़ाई ढाई इंच मैं यहाँ पर रख रही हूँ और लंबाई मैंने रखी है यहाँ पर ग्यारह इंच। आप अपने अकॉर्डिंग रखें जो भी आपको रखना है। डीप नेक हमारा ये ब्लाउज होगा। और ये देखिए नीचे से मैं साढ़े तीन इंच पर निशान लगा के बॉक्स बनाया है और उसी पर मैं यहाँ पर round neck इस तरीके से हम बना देंगे। मैंने इसको ज़्यादा ब्रॉड नहीं लिया है, बाहर से जितना बॉक्स के अंदर है उतना ही मैंने इसको यहाँ पर लिया है। और ये देखिए इस तरीके से हम इसमें एक लेस की डिज़ाइन बनाने वाले हैं। डेली यूज़ साड़ी है ये, उसके अकॉर्डिंग हमने ये डिज़ाइन बनाई है round neck में। बहुत सिंपल सा डिज़ाइन है बट बहुत सुंदर है। अगर अच्छा लगे तो ट्राई ज़रूर करना और चैनल को subscribe ज़रूर कर लेना। तो ये देखिए हमने फ्यूजिंग पेपर यहाँ पर लिया है। और अगर आपको कोई नई डिज़ाइन या कुछ और सीखना है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिख के कमेंट करें तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगी। और ये देखिए हमने पेस्टिंग पेपर पर ये जो हमने नेक नीचे ड्रॉ किया था उसको सेम ऊपर भी इसी तरीके से हमने यहाँ पर बना लिया है। और ये देखिए ऊपर से मैं एक बार बिल्कुल बराबर कर लेती हूँ ताकि हम जब इसको अटैच करें तो कोई दिक्कत ना हो। और ये देखिए लगभग एक इंच का मैंने यहाँ पर इस तरीके से मार्जिन रखा है। और अब इस पर इसके हम cutting कर लेंगे। एक पिन मैं यहाँ सेंटर में लगा लेती हूँ ताकि एक जगह रहे ये हिले ना। तो ये देखिए मैं अभी इसको बिल्कुल बीच में से अलग अलग नहीं करूँगी और दोनों साइड से इस तरीके से ड्रॉ कर लूँगी, क्योंकि मेन फैब्रिक है वो काफ़ी पतला है तो उस पर इसको पूरे को ही मैं पेस्ट करके किनारे पर भी हमें पेस्टिंग पेपर लेना है। इससे क्या है कि पाइपिंग हमारी थोड़ी अच्छी बनेगी। तो ये देखिए नेक को जहाँ से हमने ड्रॉ किया है वहाँ चारों तरफ इस तरीके से सिलाई लगा देंगे।
और ये देखिए अब हम पिन हटा के और इसको कट कर देंगे। थोड़ा सा मार्जिन हमें यहाँ रखना है और चारों तरफ छोटे छोटे से कट्स यहाँ पर लगा देंगे। और अभी देखिए मैंने नेक को यहाँ पर अच्छे से पलट लिया है, चारों तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको कट कर दिया है और किनारे वाली सिलाई लगा के और मैं यहाँ पर डोरी वाली पाइपिंग लगा रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ सिंपल पाइपिंग भी लगा सकते हैं, बट मैं यहाँ पर अभी डोरी वाली पाइपिंग लगा रही हूँ। चारों तरफ से इस तरीके से हल्के हाथ से खींचते हुए हम पूरी डोरी वाली पाइपिंग लगा लेंगे। सिंगल बूट से मैं यहाँ पर ये पाइपिंग लगा रही हूँ। अगर आपके पास सिंगल बूट नहीं है तो आप डोरी वाली पाइपिंग, सिंपल पाइपिंग भी यहाँ पर लगा सकते हैं। और ये देखिए अब इसको हम इस तरीके से पलट लेंगे और एक पट्टी की तरह तैयार करके, और हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है। और अभी जो पट्टी हमने बनाई थी उसको इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड करके और यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा देंगे। मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ बारीक वाली, तुरपाई मैं यहाँ पर नहीं करूँगी। इस तरीके से जो बारीक वाली पाइपिंग है उस पर तुरपाई आजकल बहुत कम होती है। तो ये देखिए इस तरीके से पाइपिंग हमने यहाँ पर लगा ली है। और ये जो ब्लू कलर मैं यहाँ पर इसमें यूज़ ले रही हूँ, ये साड़ी में कलर है इसलिए मैंने इसका कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिया है। और इस तरीके से ट्रायंगल बना लेंगे हम पिंक कलर के और ये ब्लू कलर के। तो ट्रायंगल बना के देखिए मैं तैयार कर लेती हूँ। ट्रायंगल तैयार कर लिए हैं और इस तरीके से मैंने इनको टेप से बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर चिपका लिए हैं। और अब मैं बीच में बिल्कुल सिलाई यहाँ पर लगा दूँगी। आपको अलग से सिलाई लगाने की इसमें ज़रूरत नहीं है, टेप से एक साथ चिपका के और बिल्कुल सेंटर से सिलाई लगा दें। जो सेंटर में हम सिलाई यहाँ पर लगा रहे हैं वो बड़े टाँके वाली होगी, उसको बाद में हम यहाँ से निकाल देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने ये लगा लिया। नीचे से एक्स्ट्रा को हम यहाँ से कट कर देंगे। और अब ये देखिए साइडों में भी हम इस तरीके से दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे और साइडों में जो एक्स्ट्रा फैब जो हमारा फैब्रिक होगा उसको बिल्कुल सीध से कट कर लेंगे। और ये देखिए जहाँ मैंने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर हम ये टसल्स वाली लेस यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए, और ये जहाँ से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया है ट्रायंगल्स का, वहाँ पर बिल्कुल नोक को सुई को नीचे रखते हुए इस तरीके से मोड़ देंगे और नीचे तक इसमें हम सिलाई लेके आएंगे। और इसको पूरी कमर पट्टी की साइड में ले जाने वाली हूँ।
ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से लगाना है। दूसरी साइड स्टार्टिंग हमें कमर पट्टी की तरफ से करना है। मैंने कमर पट्टी और जो बैक में डार्ट डालते हैं वो मैंने पहले ही इसमें डाल ली थी। डिज़ाइन बनाने से पहले ही आप कमर पट्टी और बैक साइड की दोनों टक्स अच्छे से बना लें, क्योंकि लेस लगने के बाद वो टक्स अच्छे से बनती नहीं है, वो भद्दी भी लगती हैं देखने में। और इसी सेंटर से इस तरीके से मोड़ते हुए इसको भी हम जो हमने लाइन ड्रॉ की है उस पर सेम अच्छे से घुमा लेंगे। ट्रायंगल बिल्कुल सीध में रहें, उनको बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से सेट कर लें, कोई भी अगर इधर उधर हो जाता है तो। ये देखिए हमने पूरी लेस यहाँ पर लगा ली है। अब जो ट्रायंगल्स है इसके बीच की जो सिलाई है उसको हम यहाँ से अच्छे से निकाल देंगे। और निकालने के बाद मैं इसमें गोल्डन कलर के जो इनकी टिप है ट्रायंगल्स की, उस पर एक एक मोती यहाँ पर अटैच कर दूँगी। तो सभी पर मैं हाथ की सुई से इस तरीके से मोती अटैच कर लूँगी। और इस तरीके से ये लगभग हमारी डिज़ाइन मोती लगने के बाद कंप्लीट हो जाएगी। अगर आज का ये वीडियो आपको मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.